बुलो ओम साइं राम स्वाठ्ठ्ठ्ठाए एक कलब व्रक्ष के समान है साइं केते हैं आदर्स विद्यार्थी अपनी समय का एक एक छण अच्छे और उपियोगी कारियों में बिताता है उसका पूरा समय एक व्यवस्थित समय साणी के द्वारा बंधा हुआ होता है समय का सही सदुपियोगी जीवन जीने की आदर्स कला है अच्छी पुस्त के एक अच्छी पथ प्रदर्सक तथा अच्छे नित्र की तरह होती है अच्छे साहित्य के स्वाध्याय से मन में अच्छे एवं उदार भावनाएं आती हैं व्यक्ति सतकर्मों की ओर सहजी उनमुक होता है अच्छे स्वाध्याय से अरजित सद्यान के द्वारा मन में सुविचारों का सागर हिलोरे लेने लगता है कुविचारों की दुस्चक्र से सहज ही मुक्ती मिल जाती है एक सच्चा स्वाध्याई सतत आत्म निर्माड की दिशा में ही सोचता रहता है वह अपने प्रतिदिन के कारी का मूल ल्यांकन करके यह पता लगाता रहता है कि सुधार की दिशा में मेरी कदम प्रति दिन कितने आगे बढ़े और अभी आगे कितना और मुझे बढ़ना है एक सच्चा स्वाध्याई हर छण जागरत रहता है उसके कानों में उपनिशदों के प्रेरक वचन गूंजते रहते हैं बोलो सी साइनात महराज की जय